हेलो फ्रेंड, मैं Rakesh Roshan learn tech to tech channel से, और आज जो मैं वीडियो लाया हूं उसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि कॉलेज प्लेसमेंट की तैयारी कैसे करनी चाहिए, how to prepare for college placement. क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये प्रॉब्लम होता है कि उन्हें एक्चुअल में प्लेसमेंट की तैयारी कैसे करनी है, और जब फाइनल सेमेस्टर आता है तो वो काफी कंफ्यूज्ड हो जाते हैं और जैसे तैसे पढ़ाई करते हैं और फिर उस पैकेज की जॉब नहीं ले पाते हैं जिस पैकेज का उसको जॉब मिल सकता था। तो दोस्तों यहां पर मैं आपको बहुत ही डिटेल में समझाने वाला हूं कि कॉलेज प्लेसमेंट की तैयारी कैसे करनी चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जस्ट मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल है उसे जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहां पर मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप पूरी तरीके से समझना चाहते हैं कि कॉलेज प्लेसमेंट की तैयारी कैसे करनी चाहिए तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। और यहां पर मैं स्पेशल जो है बता रहा हूं सॉफ्टवेयर जॉब्स के लिए, ठीक है, सॉफ्टवेयर जॉब्स के लिए, ठीक है। तो मान लीजिए कि आप बीसीए के स्टूडेंट हैं, हो सकता है कि आप बीसीए के स्टूडेंट हो, एमसीए के स्टूडेंट हो, बीटेक के स्टूडेंट हो, ठीक है, और बीटेक के किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हो, क्योंकि आजकल सॉफ्टवेयर जॉब्स के लिए जो है कोई जरूरी नहीं कि बीटेक कंप्यूटर साइंस ही होना चाहिए, आप किसी भी स्ट्रीम के हो तो आप सॉफ्टवेयर जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहां पर क्या होता है कि कुछ कोर्स में छह सेमेस्टर होते हैं, कुछ कोर्स में चार सेमेस्टर होते हैं, कुछ कोर्स में आठ सेमेस्टर होते हैं। जैसे बीसीए की बात करें, ठीक है, तो बीसीए में क्या होता है, छह सेमेस्टर होता है। जैसे अगर हम बीसीए की बात करें तो सिक्स सेमेस्टर्स होते हैं, ठीक है, यहां पर सेमेस्टर मैं लिख देता हूं। उसी तरह अगर एमसीए की बात करें तो फोर सेमेस्टर होता है, और बीटेक की बात करें तो यहां पर एट सेमेस्टर होता है। अब सवाल यह उठता है कि हमें किस सेमेस्टर से प्लेसमेंट की तैयारी करनी चाहिए। कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट फर्स्ट सेमेस्टर से स्टार्ट कर देते हैं, कुछ लोग जो है थर्ड सेमेस्टर से करते हैं, कुछ फोर्थ से करते हैं, बीटेक वाले कुछ सेवेंथ सेमेस्टर से करते हैं। पर यहां पर मैं आपको एक्चुअल बताऊंगा कि अगर आप बीसीए में हैं तो किस सेमेस्टर से आपको प्लेसमेंट की तैयारी करनी चाहिए, अगर आप एमसीए में हैं तो किस सेमेस्टर से आपको तैयारी करनी चाहिए, और अगर आप बीटेक में हैं तो किस सेमेस्टर से आपको प्लेसमेंट की तैयारी करनी चाहिए, ठीक है। जैसे सपोज that आप बीसीए में हैं तो बीसीए में आप जो है फोर्थ सेमेस्टर से आप जो है प्लेसमेंट की तैयारी करें। यहां पर मैंने लिख दिया स्टार्ट, ठीक है। अगर आप एमसीए में हैं तो आप थर्ड सेमेस्टर से तैयारी करें, ठीक है। यहां पर आप सेकेंड से भी कर सकते हैं, क्योंकि एमसीए जो है थोड़ा सा जो है कम ड्यूरेशन का होता है। हालांकि एनआईटीज वगैरह में सिक्स सेमेस्टर के भी होते हैं, तो अगर सिक्स सेमेस्टर के हैं तो फिर आप बीसीए की तरह फोर्थ सेमेस्टर से स्टार्ट कर सकते हैं। बीटेक में आपको फिफ्थ सेमेस्टर से प्लेसमेंट की तैयारी स्टार्ट कर देनी है। अब यहां पर आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ने फोर्थ सेमेस्टर क्यों बोला है, सर ने यहां पर सेकेंड या थर्ड सेमेस्टर क्यों बोला है, या फिर फिफ्थ सेमेस्टर क्यों बोला है। मेरा जो सोचना है, ठीक है, वो ये है कि अगर आप बीसीए कर रहे हैं तो पहला थर्ड सेमेस्टर आप पूरे कंसेप्ट्स पे ध्यान दें, आप प्लेसमेंट वगैरह को दिमाग में नहीं लाएं। पहला जो तीन सेमेस्टर है, अगर आप बीसीए कर रहे हैं तो आपके जो फंडामेंटल सब्जेक्ट्स हैं उस पे आप फोकस करें, क्योंकि आप प्लेसमेंट को लेके फोकस करेंगे तो आप जो है सही तरीके से नहीं जा पाएंगे। तो आप पहला तीन सेमेस्टर जो है आप जो है फंडामेंटल्स पे फोकस करें, ठीक है। ये मैं आगे भी बताऊंगा कि क्यों फंडामेंटल पे फोकस करना जरूरी है। उसके बाद अगर आप एमसीए में हैं तो उसी तरह पहला दो सेमेस्टर या फिर एक सेमेस्टर आप अपने कंसेप्ट फंडामेंटल सब्जेक्ट्स पे जो है फोकस करें, जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है। उसी तरह बीटेक में पहला चार सेमेस्टर आप अपने पढ़ाई पे फोकस करें, ठीक है, मतलब आप अपने सब्जेक्ट्स पे फोकस करें, क्योंकि किसी भी कोर्स का जो फर्स्ट ईयर होता है या सेकेंड ईयर होता है, ठीक है, उसमें जनरली क्या होते हैं कि उस सब्जेक्ट्स के फंडामेंटल्स पढ़ाए जाते हैं। जैसे क्या क्या पढ़ाया जाएगा आपको, operating system, DBMS, computer network, ठीक है, तो इस तरह के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे, मैथ्स, ऑटोमेटा, ठीक है, तो इस तरह के सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं और आपको पता भी होगा। उसके बाद कंप्यूटर फंडामेंटल्स भी होते हैं, जैसे बीसीए में अगर आप देखेंगे तो कंप्यूटर फंडामेंटल्स के भी सब्जेक्ट्स होते हैं। फिर उसके बाद कुछ बेसिक Programming language जैसे C, C plus plus, Java, Python, तो ये सब जनरली फर्स्ट ईयर या फिर सेकेंड ईयर में पढ़ाए जाते हैं। तो आपको इन पे फोकस करना है, आपको बिल्कुल प्लेसमेंट के बारे में नहीं सोचना है। पहला तीन सेमेस्टर बीसीए में, पहला एक या दो सेमेस्टर एमसीए में और पहला चार सेमेस्टर बीटेक में, मतलब यहां पर आपको पूरा फोकस अपने पढ़ाई पे करना है। अब उसके बाद जब आप फोर्थ सेमेस्टर में आएंगे बीसीए में, जब आप सेकेंड या थर्ड सेमेस्टर में आएंगे एमसीए में, और जब आप फिफ्थ सेमेस्टर में आएंगे बीटेक में, तो अब आपको जो है प्लेसमेंट के प्रिपरेशन के बारे में सोचना है। पहला तो मैं आपको बता दूं कि प्लेसमेंट के लिए कोई भी सिलेबस नहीं होता है, कोई भी सिलेबस नहीं होता, नो सिलेबस। आपके कॉलेज में दस कंपनियां आएंगी, दसों कंपनी का रिक्वायरमेंट अलग अलग होगा। कोई बोलेगा मुझे सी चाहिए, कोई बोलेगा मुझे java चाहिए, कोई बोलेगा डेटाबेस चाहिए, कोई बोलेगा SQL चाहिए, कोई बोलेगा Python चाहिए, कोई बोलेगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, तो अलग अलग, ठीक है। तो कोई सिलेबस नहीं होता है। अब यहां पर सिलेबस नहीं होता है पर कुछ चीजें कॉमन होती हैं, जैसे रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस, मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस, बेसिक मैथमेटिक्स, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं कि कैलकुलस, ट्रिग्नोमेट्री, ये नहीं, basic mathematics, reasoning, maths, some time English, पर आप इंग्लिश को लेके डरे ना, नहीं भी ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश, ठीक है। तो ये चीज जो है ये तीनों पे आपको फोकस करना है जब आप बीसीए में फोर्थ सेमेस्टर में आएंगे और जब आप एमसीए में सेकंड थर्ड सेमेस्टर में आएंगे और बीटेक में आप फिफ्थ सेमेस्टर में आएंगे। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, कोई सिलेबस आप देखने मत जाइए, सिंपली कोई भी बुक उठा लीजिए रीजनिंग का और आपको वीक में आपको थ्री सेट सॉल्व करने हैं, थ्री सेट्स। हो सकता है एक सेट में चालीस क्वेश्चन हो, पचास क्वेश्चन हो, जितना भी हो, ठीक है, जितना आपकी एबिलिटी है, मतलब तीन सेट आप सॉल्व करें। कभी कोई बैंक पीओ का प्रीवियस ईयर का बैंक पीओ का पेपर सॉल्व कर लीजिए, कभी रेलवे का सॉल्व कर लीजिए, मतलब जिसमें रीजनिंग वाला क्वेश्चन हो, जिसमें रीजनिंग लॉजिकल एबिलिटी के क्वेश्चन हो, ठीक है, जिसमें मैथ्स के क्वेश्चन हो, उसको आप सॉल्व करिए। वीक में तीन सेट, तीन सेट नहीं भी कर सकते हैं तो दो सेट, जब तक आपका प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। दो सेट काफी है यार, हफ्ते में दो दिन बैठना है, आप एक मंडे ले लो, एक फ्राइडे ले लो, है ना, एक मंडे ले लो और एक फ्राइडे ले लो। अगर सपोज डेट आप मंडे टू फ्राइडे बिजी रहते हो तो एक सैटरडे ले लो और एक संडे ले लो, ठीक है। उसके बाद वीक में वन टाइम, वन टाइम नहीं लिखते हैं, सेट लिखते हैं ना, एक सेट आप इंग्लिश का सॉल्व कर लो, एक सेट आप इंग्लिश का सॉल्व कर लो, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आप ऐसे सॉल्व करेंगे तो अगर बीसीए में आप फोर्थ सेमेस्टर से स्टार्ट करते हैं, एमसीए में आप सेकेंड सेमेस्टर से स्टार्ट करते हैं और बीटेक में आप सपोज दैट फिफ्थ सेमेस्टर से स्टार्ट करते हैं, तो जनरली बीसीए में प्लेसमेंट कब होता है? सिक्स सेमेस्टर में, एमसीए में होता है फोर्थ सेमेस्टर में, और अगर एनआईटीज में है तो आपका सिक्स सेमेस्टर में, और बीटेक का एट्थ सेमेस्टर में। हालांकि कुछ कॉलेजेज में सेवेंथ सेमेस्टर में भी स्टार्ट हो जाता है। तो फोर्थ और फिफ्थ सेमेस्टर आपको पढ़ने को मिल रहा है, तो फोर्थ में सिक्स मंथ और फिफ्थ में सिक्स मंथ, मतलब एक साल, ठीक है। तो एक साल का मतलब हो गया बारह मंथ, और वैसे तो 52 वीक्स होते हैं, पर मैं 48 वीक्स ही मान के चल रहा हूं या 50 वीक्स मान के चल रहा हूं। तो आपने कितने सेट सॉल्व कर लिए? अगर तीन सेट पर वीक कर रहे हैं तो डेढ़ सौ, और अगर दो सेट कर रहे हैं तो सौ, मतलब वर्स्ट केस में आप 80 सेट तो सॉल्व कर ही लेंगे। और ये मोर देन सफिशियंट है किसी भी प्लेसमेंट को क्रैक करने के लिए। क्योंकि क्या होता है, जब आप लॉजिकल एबिलिटी के क्वेश्चंस करते हैं, रीजनिंग के क्वेश्चंस करते हैं, तो कोई जरूरी नहीं कि वही क्वेश्चन आएगा तब आप सॉल्व कर पाएंगे। एक्चुअली जब आप इस तरह के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करते हैं तो आपका दिमाग ओपन होता है, आपके थिंकिंग एबिलिटी बढ़ती है। तो जब कोई नया भी क्वेश्चन आता है प्लेसमेंट में तो आप उसको सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। तो ये फायदा होता है। अब मान लीजिए आपने रीजनिंग का कोई भी क्वेश्चन जो है एक साल से सॉल्व ही नहीं किया है, अचानक आप प्लेसमेंट में बैठ गए, कहां से आप कर पाएंगे? आपका जो है थॉट प्रोसेस चलेगा ही नहीं, ठीक है। तो उसी तरह इंग्लिश में भी हो गया, ठीक है। अब आते हैं कंप्यूटर साइंस या फिर प्रोग्रामिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस का प्रिपरेशन कैसे करना है। अब यहां पर आपको मैंने कुछ फंडामेंटल सब्जेक्ट्स बताए थे, जैसे operating system, DBMS, computer network, इन सब के कंसेप्ट्स को आपको क्लियर रखना है, क्योंकि प्लेसमेंट में दो, चार, दस क्वेश्चन इन सब से आते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम से, डीबीएमएस से, कंप्यूटर नेटवर्क से, और साथ ही कुछ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं। जैसे आजकल चल रहा है data science, machine learning, AI, तो इनका बेसिक नॉलेज आप रखें, इनका बेसिक नॉलेज रखें, है ना। जो भी बेसिक क्वेश्चंस होते हैं डेटा साइंस से रिलेटेड, मशीन लर्निंग से रिलेटेड, एआई से रिलेटेड, मेटावर्स से रिलेटेड आजकल काफी चल रहा है, तो इन सब का नॉलेज रखें। हो सकता है इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाए या फिर हो सकता है आपके इंटरव्यू में भी पूछा जाए। इससे एक्चुअली पता चलता है कि आप कितना ध्यान रखते हैं, मतलब कितना जो है अपने आप को अपडेट रखते हैं मार्केट से, कि मार्केट में क्या चल रहा है, ये भी जरूरी होता है, ठीक है। तो आपको operating system, DBMS, computer network, software engineering जो थियोरेटिकल सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग होता है, और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, और यहां पर हो सकता है मैं कुछ छोड़ भी रहा हूं, तो उन सब का एक फंडामेंटल आपको आना चाहिए। तो आप क्या करिए, कुछ एफएक्यूज ले लीजिए ओएस का, कुछ एफएक्यूज आप डीबीएमएस का ले लीजिए, है ना, बहुत जगह मिल जाएंगे। कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस ले लीजिए, OS, DBMS, computer network, software engineering का काफी ऑनलाइन मिल जाता है और उसको प्रैक्टिस करते रहें। और अगर आप ऑनलाइन देखें तो ऑनलाइन में बहुत सारे ऐसे टेस्ट भी मिल जाते हैं, ठीक है, डेमो टेस्ट टाइप के, तो वो टेस्ट आप देते रहिए। तो इनका आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो जब आप यहाँ फोर्थ सेमेस्टर से स्टार्ट करेंगे, एमसीए में सेकंड से करेंगे, बीटेक में फिफ्थ से करेंगे, तो आप थोड़ा-थोड़ा इनका प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें, बिल्कुल ना छोड़ें। ये नहीं कि सेकंड सेमेस्टर में ओएस पढ़ाया गया था, अब बिल्कुल प्लेसमेंट के समय ही आप जो पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको बताऊं, प्लेसमेंट की तैयारी करना बहुत ही आसान काम है, बहुत ही आसान काम है, ठीक है। थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो आपको अच्छे पैकेज में जॉब मिल जाएगी, और मेहनत नहीं करेंगे तो हो सकता है जॉब मिल जाए, पर आप मेहनत करेंगे तो हो सकता है आपको 10 लाख के पैकेज में जॉब मिल जाए, 15 लाख के पैकेज में मिल जाए, 20 लाख के पैकेज में मिल जाए। और अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो भी मिलेगी, पर 4 5 6 लाख के पैकेज में मिलेगा। आप सोच लीजिए 6 लाख के पैकेज से 20 लाख के पैकेज में जाने तक आपको कितना साल लग जाएगा, है ना। पर थोड़ा सा अगर आप मेहनत करेंगे तो आप आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद यहां पर मैंने एक चीज को जानबूझ के छोड़ा है क्योंकि मैं उसे अलग से बताना चाहता हूं। यहां पर आपका लॉजिकल थिंकिंग देखा जाता है, आप कैसे सोचते हैं, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए दिमाग आपका कैसा चलता है, है ना, कितना स्पीड में चलता है, प्रेजेंस ऑफ माइंड क्या है। इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा एल्गोरिदम, फ्लो चार्ट। मैंने देखा है कई स्टूडेंट्स ऐसे सोचते हैं कि प्लेसमेंट तभी हो पाएगा जब मुझे बहुत बहुत ही जबरदस्त प्रोग्रामिंग आती होगी, ठीक है, मतलब उसने कुछ भी प्रोग्राम दिया और मैंने कर लिया, है ना, उसके लिए वो पहले से ही 100-200 प्रोग्राम बिल्कुल रट लेंगे, ठीक है, कर लेंगे। नहीं, ऐसा भी नहीं होता है। वहां पर आपका लॉजिकल थिंकिंग देखा जाता है, जिसको आप इंप्रूव कर सकते हैं एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट्स के थ्रू। इससे आपका जो है लॉजिकल स्किल काफी इंप्रूव होगा, है ना। उसके बाद कई बार मैंने स्टूडेंट्स को देखा है कि वो प्लेसमेंट के लिए सी भी पढ़ लेंगे, C plus plus, Java, Python, 8-10 programming language पढ़ लेंगे। मैंने देखा है बहुत सारे ऐसे कंपनी आती है, वो बोलती है कि मुझे java में स्टूडेंट चाहिए, पर वो देखती है कि ये स्टूडेंट सी में बहुत अच्छा है, C plus plus में बहुत अच्छा है, पर उसे java बिल्कुल नहीं आता है, फिर भी वो उस बच्चे को ले जाती है। क्यों? क्योंकि उसका जो लॉजिकल स्किल है उसको वो देखती है कि ये सी, C plus plus में सारे प्रोग्राम कर ले रहा है तो java में भी कर लेगा। तो आपको क्या करना है कि जब आपको प्रोग्रामिंग की प्रैक्टिस करनी है, प्रोग्रामिंग की प्रैक्टिस, तो सबसे पहले आप चूज करें कि कौन सा Programming language आपको बहुत अच्छा लगता है, कौन सा लैंग्वेज आपके दिल के करीब है। जैसे मैं अगर बताऊं तो मुझे सबसे अच्छा लगता है Python, और उससे पहले सबसे अच्छा लगता था सी। इस तरह से आपको देखना पड़ेगा कि आपको कौन सा लैंग्वेज अच्छा लगता है। Python अच्छा लगता है, सी अच्छा लगता है, C++ अच्छा लगता है, java अच्छा लगता है। और आपको अपना पूरा प्रोग्रामिंग का प्रैक्टिस इसी में से एक दो लैंग्वेज में करना है, इसी में से एक दो लैंग्वेज में करना है, है ना। जैसे आप Python सी ले लो या Python C++ ले लो या फिर सी java ले लो, या आपकी मर्जी है। और अगर आप दो Programming language से ज्यादा भी प्रिपेयर कर सकते हैं तो कर ले, कोई बात नहीं है। बट दो Programming language, कोई भी दो Programming language ऐसा होना चाहिए कि आपको कोई भी प्रॉब्लम दिया जाए आप उसे तुरंत सॉल्व कर लें। और मैं आपको बता दूं कि जब प्लेसमेंट के लिए कंपनी आती है कॉलेज में तो कोई बड़े-बड़े प्रोग्राम आपको नहीं देती है, आपको छोटे-छोटे प्रोग्राम दिए जाते हैं। ठीक है, उसे भी पता है कि मेरे पास टाइम नहीं है, तो वो बहुत ही लॉजिकल प्रोग्राम देंगे आपको, बहुत छोटे-छोटे प्रोग्राम होंगे। आप देखेंगे जनरली स्टार पैटर्न वाले प्रोग्राम्स आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि स्टार पैटर्न वाले में क्या होता है कि आपका लॉजिकल थिंकिंग देखा जाता है कि आप कैसे सोचते हैं। पर अच्छी कंपनी आएगी तो बहुत ही इजी स्टार पैटर्न आपको नहीं देगी, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड भी आपको दे सकती है। ठीक है, तो डिपेंड करता है। तो यहां पर प्रोग्रामिंग में आपको किसी भी दो Programming language पे कंसेप्ट क्लियर करना है। उसके बाद टेक्निकल स्किल में एक चीज जरूर आप पढ़ लीजिएगा, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के फीचर्स। ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे क्लासेस क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, इनहेरिटेंस क्या होता है, ठीक है, इस तरह के और भी पॉलीमॉर्फिज्म है, ठीक है, डेटा हाइडिंग है, एब्स्ट्रैक्शन है। तो ये कंसेप्ट्स जरूर जो है आप अपना क्लियर कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये मैंने आपको एक पूरा का पूरा ओवरव्यू दिया कि कैसे आपको कॉलेज प्लेसमेंट का प्रिपरेशन करना है। तो अगर आप इतना कर लेते हैं तो आपका कॉलेज प्लेसमेंट तो पक्का है। अब उसके बाद बात आती है कि सर प्रोग्रामिंग की प्रैक्टिस हमें कहां से करनी चाहिए। तो उसके लिए यहां पर मैं आपको कुछ वेबसाइट्स के नाम मैं बता रहा हूं, वेबसाइट्स फॉर कोडिंग प्रैक्टिस। यहां पर एक फायदा और है, अगर इन वेबसाइट्स में अगर आप प्रोग्रामिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो कई ऐसे कंपनी है जो यहां से डायरेक्ट स्टूडेंट्स को जॉब भी ऑफर करती है। ठीक है, तो आप एक्सप्लोर करिएगा, जैसे हैकर रैंक है, कोड सेफ है, कोड वार्स है, लीट कोड है। वैसे तो और भी बहुत सारे वेबसाइट्स होते हैं, मैं चाहता तो वो सारे नाम यहां पर लिख देता, बट यहां पर मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूं, ठीक है। आपको इसमें से कोई भी एक वेबसाइट पकड़ना है और वहां पर अपना कोडिंग का प्रैक्टिस करना है। आपको अपनी कोडिंग की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि यहां पर रियल लाइफ एग्जांपल्स होते हैं, रियल लाइफ प्रॉब्लम्स होते हैं। जब आप इनको सॉल्व करेंगे तो आपका प्रोग्रामिंग स्किल ऑटोमेटिकली इंप्रूव होगा, ऑटोमेटिकली इंप्रूव होगा। तो यहां पर जाके आपको कोडिंग की प्रैक्टिस करनी है। अब यहां पर कोडिंग की प्रैक्टिस करने से एक बेनिफिट और है, क्योंकि कई कंपनी ऐसे होते हैं जो ऑनलाइन टेस्ट लेते हैं, और ऑनलाइन प्रोग्रामिंग टेस्ट में क्या होता है कि आपको ऑनलाइन ही एक एडिटर दिया जाता है और वहीं पर आपको अपने प्रोग्राम को कंपाइल करना है और रन करना है। कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स जो है प्रोग्राम जानते हैं, पर चूंकि उनको प्रैक्टिस नहीं होता है इस तरीके से ऑनलाइन किसी भी एडिटर में जो है प्रोग्राम को लिख के रन करने का, तो वो नहीं कर पाते हैं। तो यहां पर इन वेबसाइट्स में काम करने से आपको ये वाला भी एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है, कि कैसे आपको टेस्ट केसेस को फुलफिल करना है। क्योंकि वहां पर क्या होता है कि जब आप प्रोग्राम लिखते हैं तो वो कुछ टेस्ट केसेस देते हैं, ठीक है, वो सारे टेस्ट केसेस के अकॉर्डिंग आपका प्रोग्राम जो है वो ओके होना चाहिए, तभी माना जाएगा कि आपका प्रोग्राम सही है, ठीक है। तो ये प्रैक्टिस आपको इन वेबसाइट से आएगा। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं कि कोई दो नंबर है और उसका सम दिखाना है, जैसे a इक्वल टू टेन है, b इक्वल टू ट्वेंटी है, आपको इसका सम दिखाना है। अब वहां पर अगर आप अपने तरीके से लिख दोगे print f sum equal to percent d और फिर यहां पर a प्लस बी, और वहां पर उन्हें आउटपुट में सम इक्वल टू थर्टी नहीं चाहिए, उन्हें तो केवल थर्टी चाहिए, तो वहां पर एरर आ जाएगा। तो ऐसा भी है कि वहां पर कुछ एक्स्ट्रा भी नहीं करना है, जो आउटपुट चाहिए वही आपको दिखाना है। तो ये सारी प्रैक्टिस आपको कब होगी, जब आप इस तरह के वेबसाइट्स में काम करेंगे।
तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही डिटेल में मैंने आपको बताया कि कॉलेज प्लेसमेंट की तैयारी कैसे करनी चाहिए स्पेशल सॉफ्टवेयर जॉब्स के लिए। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लिया, बगल में जो बेल है उसे जरूर क्लिक करें, जिससे मेरे जितने भी नए वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you and good bye.